हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Puzzlemania With Ankur में। RBI assistant की अपडेट के बाद काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे थे कि सर इस साल RBI assistant में कितनी वैकेंसी देखने को मिल सकती है। अगर RBI assistant के नोटिफिकेशन की बात करें तो जैसा कि एक्सपेक्टेड है कि फरवरी के फर्स्ट या सेकंड वीक में आपको ये नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। और जो expected exam dates हैं उसकी भी अपडेट आप सबको मिल चुकी है कि 26 मार्च को प्री एग्ज़ाम एक्सपेक्टेड है और 30 अप्रैल को मेंस एग्ज़ाम एक्सपेक्टेड है। अगर number of vacancy की बात करें तो इस साल RBI assistant में लगभग 900 से 1000 के आसपास आपको वैकेंसी देखने को मिल सकती है। तो जिन भी स्टूडेंट्स का फोकस अभी RBI assistant का एग्ज़ाम है तो अभी से आप प्री प्लस मेंस दोनों की तैयारी स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि देखा जाए तो प्री के लिए लगभग डेढ़ महीने के आसपास आपके पास समय है और प्री के बाद मेंस में उतना समय नहीं है। और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि प्री के एग्ज़ाम के बाद प्री के रिजल्ट का इंतज़ार करते हैं, इसलिए मेंस की तैयारी भी आपको पहले से करनी है। और RBI assistant की कट ऑफ आपको पता है कि कितनी हाई देखने को मिलती है प्री एग्ज़ाम में, इसलिए नोटिफिकेशन का इंतज़ार ना करें, अभी से आप तैयारी में लग जाएं। बाकी जो भी आपके डाउट हैं RBI assistant को लेकर आप कमेंट में पूछ सकते हैं। बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।